नमस्कार दोस्तों, मैं Rajkumar Singh, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। आज का जो वीडियो है वो बेसिकली हम Haryana स्टेट में kurukshetra university या कह सकते हैं कि Haryana स्टेट की जो भी यूनिवर्सिटीज हैं उन सब पे बेस्ड जो NEP का सिलेबस आया है उसके बारे में इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले इसमें हम आपको ये बता देते हैं, ये जो कुरुक्षेत्र का सिलेबस आया हुआ है वो NEP बेस्ड है, NEP pattern पे है। NEP pattern मतलब National Education Policy 2020 pattern पे है। तो जो ये आपका NEP बेस्ड, अ, प्रोग्राम है या कह सकते हैं कि National Education Policy बेस्ड जो प्रोग्राम है आपका, वो बेसिकली अंडर ग्रेजुएट के लिए 4 ईयर का प्रोग्राम है। टोटल आपका 4 ईयर होगा अंडर ग्रेजुएट का NEP बेस्ड पे, NEP pattern पे, जिसमें आपको मल्टीपल एंट्री, मल्टीपल एंट्री और एग्जिट के ऑप्शंस मिल रहे हैं। अब बहुत सारे लोगों ने मुझसे पूछा इससे पहले वीडियोस में कि मल्टीपल एंट्री एग्जिट क्या है ये NEP में, तो वो मैं आपको क्लियर कर देता हूं। मल्टीपल एंट्री एग्जिट का मतलब सिंपली ये है, यहाँ पे जैसे मैंने बोला कि 4 ईयर का ये प्रोग्राम है, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ, और ये सेमेस्टर बेस्ड पैटर्न है, इसमें सेमेस्टर होंगे। तो फर्स्ट ईयर में आपके फर्स्ट और सेकंड सेमेस्टर हो गए, सेकंड ईयर में आपके थर्ड और फोर्थ हो गया, थर्ड ईयर में आपका फिफ्थ और सिक्स हो गया, और फिर इसी तरीके से फोर्थ ईयर में आपका सेवेंथ और एट्थ हो गया। तो इस तरीके से सेमेस्टर वाइज ये 4 साल में 8 सेमेस्टर टोटल आपके हो जाएंगे। 4 ईयर का ये प्रोग्राम है जिसमें मल्टीपल एंट्री एग्जिट है। अब मल्टीपल एंट्री एग्जिट क्या होता है, जैसे कि इससे पहले जो जो सिलेबस फॉलो हुआ करता था NEP से पहले, उसमें मल्टीपल एंट्री एग्जिट का ऑप्शन नहीं था। अगर आप सपोज करिए कोई भी, जैसे एक मान लिया मैंने बैचलर ऑफ कॉमर्स की मैं बात कर लूं, कॉमर्स 3 साल के लिए जनरल पास कोर्स के लिए कोई भी करता था। अब अगर उसका 2 साल के बाद किसी कारण से छूट गया, वो नहीं कर पा रहा है, कहने का मतलब फाइनेंशियली प्रॉब्लम कोई हुई या फैमिली रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हुई, 2 साल के बाद वो नहीं कर पा रहा है और 3-4 साल तक नहीं कर पाया, तो फिर क्या होता था, उसको अगर बीकॉम करना है पूरा कंप्लीट तो उसको दोबारा से फर्स्ट ईयर से पढ़ना होता था। मगर इस NEP pattern में सबसे अच्छी चीज एक ये है, मल्टीपल एंट्री एग्जिट है। कहने का मतलब ये हुआ, अगर पहली साल या दूसरी साल सेकंड ईयर तक या कह सकते हैं कि फोर्थ सेमेस्टर तक कोई भी स्टूडेंट कंप्लीट किया, अब उसके बाद कोई भी ऐसा इश्यू है, रीजन है जिसकी वजह से वो नहीं कर पा रहा है, आगे कंटिन्यू नहीं कर पा रहा है, तो वो छोड़ दिया। छोड़ दिया तो उसको क्या होगा, जब फर्स्ट ईयर कंप्लीट होगा तो ग्रेजुएशन सर्टिफिकेट उसको मिल जाएगा, ग्रेजुएशन सर्टिफिकेट। और सेकेंड ईयर में जब गया, सेकेंड ईयर में अगर वो कंप्लीट किया हुआ है तो उसको मिल जाएगा ग्रेजुएशन डिप्लोमा। अब 2 साल के बाद उसने छोड़ दिया, उसको दो, एक तरीके से फर्स्ट ईयर में ग्रेजुएशन सर्टिफिकेट मिल गया, सेकंड ईयर में ग्रेजुएशन डिप्लोमा मिल गया, अब उसने छोड़ दिया। अब वो 3-4 साल बाद जब फिर से अगर वो बीकॉम अपना कंप्लीट करना चाहेगा तो फिर क्या होगा, वो डायरेक्ट थर्ड ईयर में आ जाएगा। थर्ड ईयर में या कह सकते हैं कि फिफ्थ सेम में वो डायरेक्ट आ जाएगा। जब वो फिफ्थ सेम में डायरेक्ट आएगा तो, तो फिर जब वो थर्ड ईयर में आएगा, थर्ड ईयर में आएगा मतलब कि फिफ्थ और सिक्स सेमेस्टर पढ़ेगा। तो जब फिफ्थ सिक्स सेमेस्टर पढ़ने के लिए आएगा और थर्ड ईयर पूरा कंप्लीट हो जाएगा उसका, तो उसको मिलेगा ग्रेजुएशन डिग्री।
ग्रेजुएशन डिग्री मिल जाएगी। और इसी तरीके से जब फोर्थ ईयर कंप्लीट करेगा ग्रेजुएशन रिसर्च, ये भी डिग्री होगी लेकिन विद आपका विद रिसर्च की डिग्री होगी ये आपकी। तो इस तरीके से ये मल्टीपल एंट्री एग्जिट का सिंपली मतलब ये है, कभी भी आप किसी भी ईयर में आप एग्जिट कर सकते हो, किसी भी ईयर में जिस ईयर से आपने एग्जिट किया है इन फ्यूचर आप लंबे समय के बाद अगर कह सकते हैं कि तीन चार पांच साल के बाद भी आप अगर करना चाहते हैं तो फिर से आप जहां आपने एग्जिट किया था वहीं से आप एंट्री कर सकते हो। ये मल्टीपल एग्जिट और एंट्री का मतलब है NEP बेस्ड पैटर्न में। तो NEP based pattern in short आप कहीं देखेंगे इस तरीके से शॉर्ट फॉर्म में लिखा रहता है NEP 2020। NEP based pattern under graduate four year का प्रोग्राम है जो कि मल्टीपल एंट्री एग्जिट में है। फोर ईयर में आपके आठ सेमेस्टर टोटल होंगे और मल्टीपल एंट्री एग्जिट में किस तरीके से आपको डिग्री हर साल अलग अलग डिग्री मिलती रहेगी वो आपको मैंने समझा दिया। देन मल्टीपल एग्जिट एंट्री का सिंपली मतलब यही है, कभी भी आप एग्जिट कर सकते हो, कभी आप एंट्री कर सकते हो, बीच में आप गैप करके भी, जो कि पहले जो सिलेबस हुआ करते थे या पहले जो पैटर्न हुआ करता था अंडर ग्रेजुएट के लिए वो इसमें नहीं था, जो कि NEP में ये इंक्लूड किया गया है। मेरे हिसाब से ये बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही अच्छी चीज इंक्लूड हुई है। आप भी कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि National Education Policy में जो ये इंप्रूवमेंट किया गया है मल्टीपल एंट्री एग्जिट का, वो अच्छा है या नहीं है। ओके, तो फिर अब हम चलते हैं इसके बाद, तो अब हम बात करते हैं kurukshetra university जो NEP बेस्ड सिलेबस ले आई है अंडर ग्रेजुएट के लिए, वो सिलेबस उनकी साइट पे किस तरीके से आप डाउनलोड कर सकते हैं, उस सिलेबस में क्या-क्या सब्जेक्ट आपको किस तरीके से पढ़ने हैं अंडर ग्रेजुएट के लिए, ये सारी डिटेल्स आगे इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। तो सबसे पहले जैसे आप जाइए गूगल पे, गूगल पे आप डाल दीजिए KUK NEP syllabus. जैसे ही आप KUK NEP syllabus डालेंगे आपके साइट पे कुछ इस तरीके से खुल के आएगा। देन आप kurukshetra university सिलेबस पे यहाँ पे क्लिक करेंगे। जैसे ही आप kurukshetra university पे क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरीके के साइट पे खुल के आएगा जैसा आप देख रहे हैं। इसमें आपको यहाँ पे दिखेगा examination syllabus, syllabus list of MDC scheme A to D and, and pool wise. अब यहाँ पे आप देखेंगे क्या दिया हुआ है। अब जब ये साइट पे आप आएंगे तो आप देखेंगे यहाँ पे आपको दिखेगा list of different discipline for under graduate programme under NEP of KUK। तो ये आप तेईस चौबीस, तेईस चौबीस स्कीम के लिए आपको ये दिख जाएगा अंडर ग्रेजुएट का सिलेबस, जिसमें आपका स्कीम ए बी सी दिया हुआ है और स्कीम डी दिया हुआ है। इन्होंने अपने सिलेबस को दो अलग अलग या कह सकते हैं कि चार अलग अलग स्कीम्स में डिवाइड किया हुआ है, जिसमें स्कीम ए बी सी एक साथ दिया हुआ है और स्कीम डी एक साथ दिया हुआ है। तो बेसिकली मेन सिलेबस हम यहां से भी डाउनलोड कर सकते हैं या यहां पे हम अंडर ग्रेजुएट के भी उस पे जा सकते हैं। अगर हम अंडर ग्रेजुएट के उस पे जाएंगे तो इस तरीके से हमको सब्जेक्ट की, डिफरेंट सब्जेक्ट की लिस्ट खुल करके आ जाएगी। डिफरेंट सब्जेक्ट की लिस्ट का मतलब अलग अलग स्ट्रीम्स के लिए यहाँ पे आपको लिंक मिल जाएगा, जिस लिंक को आप व्यू पे जाएंगे तो आप देखेंगे कि आपको सिलेबस मिल जाएगा। यहां से भी आप देख सकते हैं, ज्यादा इजी आपके लिए होगा कि आप यहां पे अंडर ग्रेजुएट के उस पे ना जा करके सिंपली आप बाहर ही देखेंगे list of MDC scheme A to D and pool wise, ऐसा करके ऑप्शन होगा। जब इस पे आप क्लिक करेंगे तो देखेंगे ये आपका खुल के आएगा। तो ये जो आपको खुल के आएगा इसमें आप लिस्ट ऑफ डिफरेंट डिसिप्लिन वाले पे चले जाएंगे, जो मैंने पहले आपको बताया, जैसा कि स्कीम ए बी सी दिया हुआ है। अब हम देख लेते हैं स्कीम ए बी सी पे व्यू करके देखते हैं क्या है। ये स्कीम ए बी सी पे हमने व्यू किया तो आप देखेंगे कुछ इस तरीके से आपके सिस्टम पे खुल करके आएगा, जैसा कि ये दिया हुआ है स्कीम ए बी सी। अब स्कीम ए बी सी में इन्होंने तीन कैटेगराइजेशन बना दिया हुआ है, आर्ट्स के लिए, लाइफ साइंस के लिए, फिजिकल साइंस के लिए। आर्ट्स में भी डिफरेंट सब्जेक्ट्स आप देखेंगे आपका आ जाएगा, लाइफ साइंस में भी, फिजिकल साइंस में भी। देन इसी तरीके से स्कीम डी जो दूसरा था लिंक, उस पर आप क्लिक करेंगे तो उसमें भी आपको दिखेगा डिफरेंट सब्जेक्ट्स का। जैसे अभी ये खुल रहा है तो इसमें हम आर्ट की बात करें, अगर हम आर्ट की बात कर लेते हैं, आर्ट में जैसे कि यहाँ पे देखेंगे डिफरेंट सिलेबस है, इकोनॉमिक्स है, इंग्लिश है, हिंदी है, हिस्ट्री है। जो भी बीए कर रहे होंगे, बैचलर ऑफ आर्ट कर रहे होंगे, उनमें जो डिफरेंट सब्जेक्ट्स हैं उनके वो कुछ इस तरीके से हैं। फिर इसी तरीके से लाइफ साइंस में है, लाइफ साइंस में आपका बॉटनी हो गया, केमिस्ट्री हो गया, जियोलॉजी हो गया, और भी सारे सब्जेक्ट हैं, बायोकेमिस्ट्री हो गया, बायोटेक्नोलॉजी हो गया। फिर फिजिकल साइंस में आपका कंप्यूटर एप्लीकेशन है, कंप्यूटर साइंस है, इलेक्ट्रॉनिक्स है, ज्योग्राफी है, मैथमेटिक्स है, फिजिक्स है, स्टैटिक्स है। कहने का मतलब ये हुआ कि इन्होंने ए बी सी जो स्कीम दिया हुआ है उसमें तीन कैटेगरी बना दिया हुआ है, जो कि कुछ इस तरीके से है। अब अगर हम बात करें, बात करें जो स्कीम डी दिया हुआ था, तो स्कीम डी पे जैसे ही आप व्यू पे क्लिक करेंगे, स्कीम डी के व्यू पे जैसे मैंने क्लिक किया तो कुछ इस तरीके से आपके सिस्टम पे खुल करके आ जाएगा। जैसा आप देख रहे हैं कि स्कीम डी के लिए डिफरेंट ये स्ट्रीम्स हैं, सब्जेक्ट्स हैं। जैसे स्ट्रीम में आप ले लो बैचलर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन, जिसको बीबीए आप बोलते हैं, ठीक है। अब इसमें आपका यहाँ पे सिलेबस पूरा बीबीए का सिलेबस खुल जाएगा। बैचलर ऑफ कॉमर्स में पूरा आपका कॉमर्स, जैसे मैं बैचलर ऑफ कॉमर्स पे क्लिक किया, अब बैचलर ऑफ कॉमर्स पे जब हम क्लिक करेंगे तो हमको क्या खुल करके आएगा, हमारा बीकॉम का पूरा सिलेबस खुल जाएगा, ठीक है। इस तरीके से बीकॉम का आपका सिलेबस खुल के आ गया, जैसे आप देख रहे हैं। अब यहाँ पे दिया हुआ है Kurukshetra university Kurukshetra scheme of examination under graduate programme bachelor of commerce scheme D. Scheme D के अंदर बैचलर ऑफ कॉमर्स खुल रहा था तो उसके अंदर NEP 2020 का आपका ये पूरा प्रोग्राम दिया हुआ है। अब इसमें क्या दिया हुआ है, इसमें कैटेगराइजेशन किया हुआ है कि आपको कौन कौन से सब्जेक्ट आपके मेजर हैं, कौन सा माइनर है, कौन सा एईसी, डीएसी, वीएसी, जो आपको वैल्यू एडेड या स्किल एनहांसमेंट के सारे कोर्सेज पढ़ने हैं, जो उसमें पढ़ने हैं, वो भी आपका यहाँ पे डिटेल दिया हुआ है। जैसे अगर हम बात कर लें, यहाँ पे फर्स्ट ईयर दिया हुआ है, फर्स्ट ईयर में फर्स्ट सेमेस्टर है, देन सेकंड सेमेस्टर है। अगर हम फर्स्ट सेमेस्टर की बात करें तो फर्स्ट सेमेस्टर में आप देखेंगे C C one, C C two, C C three इस तरीके से कोड करके दिया हुआ है, मतलब कि ये आपके कोर कोर्सेस हो गए। तो कोर कोर्सेस अगर ये आपका हो गया तो आप ये मान सक मान लीजिए ये आपके कोर कोर्सेस हो गए। अब तीनों आपका कोर कोर्सेस में जो आपका दिया हुआ है, जैसे सीसी वन है, सीसी टू है, सीसी थ्री है, ये तीनों कोर कोर्सेस हो गए आपके। फिर उसके बाद सीसीएम वन है, मींस माइनर हो गया, तीन मेजर हो गए, एक माइनर हो गया, चार सब्जेक्ट आपको ये बीकॉम में पढ़ना हो गया। देन MDC, MDC means multi disciplinary course. Multi disciplinary course में भी आपका पर्सनल फाइनेंस आ गया, तो यहाँ पे आपका कितने सब्जेक्ट हो गए, अब पाँच सब्जेक्ट हो गए। उसके बाद तीन सेक्शन यहाँ अलग से दिया हुआ है, select one course from the pool of ability enhancement course AEC, इसी तरीके से एसईसी, इसी तरीके से वीएसी। कहने का मतलब ये हुआ एईसी, एसईसी, वीएसी का इन्होंने पूल ऑफ सब्जेक्ट का एक लिस्ट दिया हुआ है बाहर, जहां से हम लोग scheme D, scheme ABC download किए थे। उसी तरीके से वहां देखेंगे आप एईसी, एसईसी, वीएसी, जो कि अभी मैं आपको दिखा दूंगा आगे वीडियो में, तो वहां पे पूल ऑफ सब्जेक्ट का पूरा लिस्ट दिया होगा, जिसमें से एक सब्जेक्ट आपको चूज करना पड़ेगा। एक सब्जेक्ट का मतलब एईसी से एक सब्जेक्ट, एसईसी से एक सब्जेक्ट और इसी तरीके से वीएसी से एक सब्जेक्ट। तो इन शॉर्ट आप ये कह सकते हैं कि पांच सब्जेक्ट आपके ये हो गए, जिसमें से तीन मेजर थे या कह सकते हैं कि कोर्स कोड, मेन कोर्स के थे, फिर एक माइनर हो गया आपका, एक मल्टीडिसिप्लिनरी हो गया और तीन ये। तो टोटल बीकॉम में जो बच्चे हैं उनको टोटल कितने सब्जेक्ट पढ़ने हैं, आठ सब्जेक्ट। इन आठ सब्जेक्ट में एक सेमेस्टर में उनको पढ़ना है। जैसा कि टोटल मार्क्स आप देख रहे हैं यहाँ पे दिया हुआ है hundred, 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 fifty, seventy five. जो आपका ये माइनर और मल्टी डिसिप्लिनरी होगा, इनका जो एग्जाम होगा वो एक तरीके से जो एक्सटर्नल एग्जाम होगा वो थर्टी फाइव और फिफ्टी का होगा, वो हंड्रेड मार्क का नहीं होगा या कह सकते हैं कि सेवेंटी मार्क का नहीं होगा। वो जो कोर कोर्सेस होंगे उनसे उनकी मार्किंग कम होगी, ठीक है। तो ये मैंने दिखा दिया आपको बीबी बैचलर ऑफ कॉमर्स का सिलेबस। इसी तरीके से आप देखेंगे आपको बीबीए का भी सिलेबस दिख जाएगा। इसी तरीके से आप देखेंगे तो आपको बीसीए का भी सिलेबस दिख जाएगा। बीबीए का सिलेबस आपको मिल जाएगा स्कीम डी के अंदर ही, बीबीए, बीकॉम ये आपको स्कीम डी के अंदर मिल जाएगा। अगर आप बीएससी देखना चाहते हैं, बीए देखना चाहते हैं, बीसीए देखना चाहते हैं, तो ये सारा आपका scheme A, B and C करके जो दिया हुआ है उसमें आपको मिल जाएगा। तो ये जो पैटर्न है आपका, जो ये पैटर्न है आपका, ये सेम पैटर्न, जो ये पैटर्न है आपका, ये सेम पैटर्न आपका कह सकते हैं किसके लिए फॉलो हो रहा है, बीकॉम के लिए। तो बीकॉम के लिए तो यही है। देन बीबीए के लिए भी यही पैटर्न है, देन बीसीए के लिए भी यही पैटर्न है। तो बीबीए, बीसीए और बीकॉम इन तीनों अंडर ग्रेजुएट्स के लिए जो आपका सब्जेक्ट वाइज पैटर्न होगा फर्स्ट सेमेस्टर में कोर्सेज का, वो कुछ इस तरीके से ही होगा। तीन कोर कोर्स होंगे, एक माइनर होगा, एक मल्टीडिसिप्लिनरी होगा और तीन आपके होंगे जो different ability enhancement, skill enhancement या वैल्यू एडेड के सब्जेक्ट्स होंगे। तो इस तरीके से आठ सब्जेक्ट आपको इन तीनों स्ट्रीम्स में पढ़ना है। अब हम बात कर लेते हैं इस वीडियो में आगे बीए और बीएससी। बीए बीएससी जो बच्चे कर रहे होंगे रहे होंगे बीए बीएससी का अंडर ग्रेजुएट में क्या NEP का सिलेबस है kurukshetra university का, वो कुछ इस तरीके से है। जब आप इस पे जाएंगे लिस्ट ऑफ डिफरेंट, जो आपका फर्स्ट है एबीसी स्कीम वाला, आप उस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही व्यू पे आप क्लिक करेंगे तो आपको कुछ इस तरीके का सिलेबस खुल के आएगा। इसमें आप देखेंगे डिफरेंट स्ट्रीम्स होंगे, जो मैंने वीडियो में पहले भी आपको बता दिया था। अब एक कोई भी एग्जांपल के तौर पे हम लोग पिक करते हैं, जैसे आर्ट की मैं बात करूं, आर्ट में अगर हम लोग इकोनॉमिक्स की बात करते हैं तो यहाँ पे आप इकोनॉमिक्स पे क्लिक करिएगा तो कुछ इस तरीके से इकोनॉमिक्स का सिलेबस खुल करके आएगा। बैचलर ऑफ आर्ट के अंदर अगर कोई भी बच्चे, कोई भी स्टूडेंट इकोनॉमिक्स सब्जेक्ट ले रहा है तो इकोनॉमिक्स सब्जेक्ट का सिलेबस ये है। इसमें क्या है आप देखेंगे अंडर ग्रेजुएट में कुछ इस तरीके से है। अब यहाँ पे फर्स्ट सेमेस्टर के आप देख रहे हैं चार सब्जेक्ट यहाँ दिए हुए हैं, देन सेकंड सेमेस्टर स्टार्ट हो। जो फर्स्ट सेमेस्टर के आपके सब्जेक्ट्स दिए हुए हैं वो कुछ इस तरीके से हैं। जैसे यहाँ पे आप देखेंगे कोर कोर्स लिखा हुआ है C C one, C C one का मतलब core course first. Core course में आपका दिया हुआ है माइक्रो इकोनॉमिक्स। तो आपको क्या पढ़ना है, जो बीए जनरल पास कोर्स कर रहे होंगे उनके लिए है ये। जो बीए जनरल पास कोर्स कर रहे होंगे वो कोर सब्जेक्ट में माइक्रो इकोनॉमिक्स पढ़ेंगे। देन एमसीसी टू, अब यहां देखेंगे एमसीसी वन है, एमसीसी वन का मतलब major core courses, major core courses में आपको क्या पढ़ना है, माइक्रो इकोनॉमिक्स। देन यहाँ पे माइनर कोर कोर्सेस है, माइनर कोर कोर्सेस या major core courses two, major core course ये जो है ये स्कीम सी से है। स्कीम सी से अभी बीएससी का मैं सिलेबस आपको दिखाऊंगा तो उसमें पूरा क्लासिफाई किया हुआ है कि स्कीम ए बी सी कैसे अलग-अलग किस स्ट्रीम के लिए है। तो यहां पे जो आपका ये सब्जेक्ट है एमसीसी टू, ये आपका ऑनर्स जो बच्चे कर रहे होंगे उनके लिए है, जो बैचलर ऑफ आर्ट ऑनर्स कर रहे होंगे उनके लिए है। देन अब दूसरा सब्जेक्ट क्या पढ़ना है जनरल पास कोर्स के स्टूडेंट के लिए, पहला तो मैंने बता दिया माइक्रो इकोनॉमिक्स, दूसरा सब्जेक्ट उनको पढ़ना है सीसीएम वन। सीसीएम वन मतलब ये हो गया कोर कोर्स माइनर। माइनर में आपको क्या पढ़ना है, इंट्रोडक्टरी इकोनॉमिक्स पढ़ना है, दूसरा हो गया ये। तीसरा मल्टी डिसिप्लिनरी है, मल्टी डिसिप्लिनरी में बेसिक्स ऑफ इकोनॉमिक्स है, ये आपको पढ़ना है। देन चौथा आपका इसमें देखेंगे तो आपका सेकंड सेमेस्टर आ गया। तो यहां जो दिया हुआ है वो क्या दिया हुआ है, आप सिंपली कह सकते हैं कोर, माइनर और एमडीसी मींस मल्टी डिसिप्लिनरी। जो जनरल पास कोर्स इकोनॉमिक्स से कर रहे होंगे बीए बैचलर ऑफ आर्ट, उनके लिए जो सब्जेक्ट्स हैं वो micro economics first subject core course हो गया, फिर सेकंड सब्जेक्ट आपका माइनर हो गया introductory economics, and third multidisciplinary course हो गया जो कि बेसिक्स ऑफ इकोनॉमिक्स। अच्छा, अब यहां पे डिटेल नहीं दिया हुआ है, लेकिन आगे आप देखेंगे इसमें आपको क्या, इसके बाद क्या पढ़ना है। जैसे मैंने बीकॉम में आपको बताया था उसी तरीके से बीए में इन तीन सब्जेक्ट के अलावा जो आपको पढ़ना है वो पढ़ना है एईसी, एसईसी और वीएसी। ये हो गया आपका तीन सब्जेक्ट, जिसमें पूल ऑफ सब्जेक्ट्स होंगे। अभी आगे वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा, उसमें से एक सब्जेक्ट हम लोगों को पिक करना होगा। तो तीनों में से, तीनों में एक एक सब्जेक्ट आपको पढ़ना होगा। तो इन शॉर्ट ये कह सकते हैं कि एक कोर कोर्स, एक माइनर, तीसरा मल्टीडिसिप्लिनरी, फिर एईसी से एक सब्जेक्ट, एसईसी से एक सब्जेक्ट और वीएसी से। तो टोटल नंबर ऑफ सब्जेक्ट जो इकोनॉमिक्स से बैचलर ऑफ आर्ट में इकोनॉमिक्स सब्जेक्ट चूज किए होंगे उनको ये छह सब्जेक्ट पढ़ने पड़ेंगे। क्लियर है? आई थिंक ये क्लियर आपको हो रहा होगा। देन इसके बाद हम चलते हैं दूसरे सब्जेक्ट की बात, दूसरे स्ट्रीम की बात कर लेते हैं। हमने बीए में इकोनॉमिक्स की बात किया, बीएससी के लिए अगर हम बात करते हैं तो ओके, तो बैचलर ऑफ आर्ट में जैसे मैंने आपको इकोनॉमिक्स बता दिया, उसी तरीके से अगर हम बैचलर ऑफ साइंस की बात करें, बैचलर ऑफ साइंस में सब्जेक्ट आपका जैसे यहाँ पे अगर हम लोग चूज करना चाहें, हम लोग पिक करना चाहें, जैसे हम chemistry for example, for an example एक केमिस्ट्री सब्जेक्ट को लेकर के हम आपको बता देते हैं बीएससी में कैसे आप सब्जेक्ट चूज करेंगे। यहाँ पे आप देखेंगे केमिस्ट्री के सिलेबस में, जब केमिस्ट्री के सिलेबस में फर्स्ट सेमेस्टर में आप जाएंगे तो फर्स्ट सेमेस्टर में आपको कोर कोर्सेस मिलेगा। कोर कोर्स में आप देखेंगे कि आपको कोर कोर्स में एमसीसी वन जो कि स्कीम ए एंड सी के अंदर दिया होगा, scheme A and C core course MCC one, जिसमें केमिस्ट्री फर्स्ट विद प्रैक्टिकल, एक सब्जेक्ट आपका ये हो गया। देन दूसरा सब्जेक्ट आप देखेंगे यहाँ स्कीम सी लिखा हुआ है, तो स्कीम सी जो है वो बेसिकली ऑनर्स के स्टूडेंट के लिए है। किसके लिए है? ऑनर्स के स्टूडेंट के लिए। तो जनरल पास कोर्स के लिए जो कर रहे होंगे बीएससी, जनरल बीएससी जो कर रहे होंगे या पास कोर्स के लिए जो बीएससी जनरल कर रहे होंगे, उनके लिए स्कीम ए एंड सी जो पहला सब्जेक्ट है केमिस्ट्री वो अप्लीकेबल है, मतलब ये सब्जेक्ट वो पिक करेंगे। सेकंड जो है जैसे दिया हुआ है फिजिकल केमिस्ट्री फर्स्ट, अब फिजिकल केमिस्ट्री फर्स्ट मैंने बताया स्कीम सी के अंदर दिया हुआ है, इस वजह से ये ऑनर्स के लिए हो गया, तो जनरल पास कोर्स वाले इस सब्जेक्ट को नहीं पढ़ेंगे। ये कौन पढ़ेगा? ऑनर्स जो कर रहे होंगे उनके लिए है। देन ये आपका देख रहे हैं क्लैरिटी है, scheme A and D, scheme A and D, C C M one core course minor, minor हो गया क्या? माइनर केमिस्ट्री, तो ये भी आपको पढ़ना है। एक आपको केमिस्ट्री फर्स्ट पढ़ना हुआ, दूसरा सब्जेक्ट आपका माइनर केमिस्ट्री हो गया। फिर तीसरा दिया हुआ है scheme A C and D, ये तीनों स्कीम के लिए मल्टी डिसिप्लिनरी सब्जेक्ट है introductory chemistry, introductory chemistry with practical, ये आपका तीसरा सब्जेक्ट हो गया। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे आ, मैंने बात किया तीन सब्जेक्ट, तो इस तरीके से मैंने तीन सब्जेक्ट की बात किया। तीन सब्जेक्ट में मैंने क्या क्या आपको बताया, एक केमिस्ट्री फर्स्ट, दूसरा आपका यहाँ पे माइनर केमिस्ट्री हो गया, तीसरा आपका इंट्रोडक्टरी केमिस्ट्री हो गया। ये तीन सब्जेक्ट हो गए। अब इसके अलावा भी आपको तीन सब्जेक्ट और पढ़ने पड़ेंगे, जैसा मैंने बताया था बैचलर ऑफ आर्ट में, इकोनॉमिक्स के सिलेबस में, तो उसमें क्या पढ़ना होगा, एईसी, एसईसी और वीएसी, तीनों से आपको एक एक सब्जेक्ट पिक करने हैं। तो यहां भी अगर आप देखेंगे जैसे वहां इकोनॉमिक्स में था उसी तरीके से बैचलर ऑफ साइंस में जब आप केमिस्ट्री का सिलेबस देखेंगे तो केमिस्ट्री में भी आपको तीन सब्जेक्ट ये आपके हो गए, जो कि कोर कोर्स हो गया एक, दूसरा माइनर, तीसरा मल्टीडिसिप्लिनरी, चौथा आपका एईसी, फिर एसईसी, वीएसी, इन सबसे एक सब्जेक्ट आप चूज करेंगे, मतलब एईसी से एक, एसईसी से एक, वीएसी से एक। तो ये हो गया कुछ केमिस्ट्री का सिलेबस। इस तरीके से ऐसे ही देखेंगे आपका सेकंड सेमेस्टर में दिखेगा, ठीक है। फिर आगे हम लोग चलते हैं, आगे हम लोग चलते हैं केमिस्ट्री के अलावा हम लोग दूसरे सब्जेक्ट पे बात कर लेते हैं। जैसे कि हम दूसरा सब्जेक्ट यहाँ पे सपोज करिए पिक कर लें, फिजिक्स पिक कर लेते हैं। चलिए अब देखिए फिजिक्स में किस तरीके से सिलेबस है। फिजिक्स में भी ऑलमोस्ट उसी तरीके से सिलेबस का पैटर्न है, कुछ जो सब्जेक्ट आपको पिक करने हैं जैसा कि आपका केमिस्ट्री में था। ओके, तो फिजिक्स का सिलेबस जैसे हमने डाउनलोड किया तो स्क्रीन पे कुछ इस तरीके से इसका सिलेबस खुल करके आया है। अब इसकी अगर हम बात कर लें तो यहाँ भी आप देखेंगे क्या दिया हुआ है, यहाँ दिया हुआ है। अब इस सिलेबस की अगर हम लोग बात कर लें तो आप देखेंगे दिया हुआ है आपका core course CC one. Core course में क्या दिया हुआ है, मैकेनिक्स, मैकेनिक्स प्रैक्टिकम दिया हुआ है। तो मैकेनिक्स के साथ इसमें प्रैक्टिकम आपका ये उसके साथ में पढ़ना हुआ है, पढ़ना होगा। तो देखेंगे फिजिक्स का सिलेबस ओपन करेंगे तो कुछ इस तरीके से फिजिक्स का सिलेबस हमारे सामने खुल के आया है, जैसा आप देख रहे हैं।
तो जब हम फिजिक्स का सिलेबस देखेंगे तो कुछ इस तरीके से खुल के आएगा, ठीक है। इसमें क्या दिया हुआ है आप देखेंगे, कोर कोर्स दिया हुआ है। कोर कोर्स में सीसी वन दिया हुआ है। सीसी वन में क्या है, मैकेनिक्स है और प्रैक्टिकम। कहने का मतलब ये हुआ कोर कोर्स में हमको क्या पढ़ना है, मैकेनिक्स पढ़ना है। एक सब्जेक्ट आपका ये हो गया। दूसरा दिया हुआ है एमसीसी टू। अब एमसीसी टू जो है ये ऑनर्स के लिए है। किसके लिए है? ऑनर्स के लिए। ये इस, यहाँ पे स्कीम्स एक्चुअली क्लियर नहीं दिया हुआ है। इसके पहले जो मैंने आपको वीडियो दिखाया था केमिस्ट्री का, उसमें आप देखे थे क्या साइड में स्कीम्स भी क्लियर दिए रखे थे। तो स्कीम सी हमेशा क्या हो जाएगा, ऑनर्स के लिए हो जाएगा। जनरल पास कोर्स के लिए, जनरल पास कोर्स के बच्चे ये नहीं पढ़ेंगे, मगर जो ऑनर्स कर रहे होंगे वो आप वो उनको ये मैथमेटिकल फिजिक्स भी पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। तो अभी हमारे लिए जनरल पास कोर्स अगर हम बात करें, जनरल पास कोर्स की जैसा मैं बात कर रहा हूं, तो उनको ये सब्जेक्ट नहीं पढ़ना है। तो एक सब्जेक्ट आपका हो गया मैकेनिक्स, दूसरा माइनर, माइनर में एलिमेंट्री मैकेनिक्स आपको पढ़ना है। क्या पढ़ना है? Elementary mechanics. फिर आपका एमडीसी हो गया। एमडीसी में आपको क्या पढ़ना है? Physics fundamentals first, physics fundamental first, ये आपका मल्टीडिसिप्लिनरी हो गया। तो तीन सब्जेक्ट ये हो गए। फिर आप देखेंगे सेकंड सेमेस्टर स्टार्ट हो गया। क्या हो गया? सेकंड सेमेस्टर स्टार्ट हो गया। यहां से, यहां से अगर आप देखेंगे, यहां से अगर आप देखेंगे सेकंड सेमेस्टर स्टार्ट हो गया। तो सेकंड सेमेस्टर, फर्स्ट सेमेस्टर में इन शॉर्ट कहने का मतलब ये हो गया कि आपको तीन सब्जेक्ट पढ़ने हैं। तो फर्स्ट सेमेस्टर में इन शॉर्ट ये हो गया, कहने का मतलब आपको तीन सब्जेक्ट पढ़ने हैं। एक तो मैकेनिक्स हो गया आपका, दूसरा आपका एलिमेंट्री मैकेनिक्स हो गया जो कि माइनर है, तीसरा मल्टीडिसिप्लिनरी हो गया जो कि फिजिकल फंडामेंटल फर्स्ट करके है। तो तीन सब्जेक्ट ये हो गए। फिर उसके बाद आपको क्या पढ़ना होगा, एईसी, एसईसी और वीएसी, इन सबसे एक एक सब्जेक्ट आपको चूज करने होंगे। तो ये था फिजिक्स का सिलेबस। I think अब आपको समझ पड़ गया होगा कि हमें अगर बीकॉम में देखना है, बीबीए, बीसीए, इन सब के सिलेबस देखने हैं तो फिर कहाँ से हम डाउनलोड करेंगे, और उसमें हमारे टोटल नंबर ऑफ सब्जेक्ट होंगे जो बीबीए, बीसीए, बीकॉम कर रहे होंगे, तीन कोर कोर्सेस होंगे, एक माइनर होगा, चार हो गया, पांचवा आपका हो जाएगा मल्टीडिसिप्लिनरी, सिक्स हो गए। और इसी तरीके से, सॉरी इसमें क्या था, core minor, core minor MDC तीन। तो I think अब आपको समझ में आ गया होगा। जैसा मैंने आपको बताया, अगर बीकॉम, बीबीए, बीसीए कोई कर रहा होगा तो उसके लिए टोटल नंबर ऑफ सब्जेक्ट कितने होंगे, आठ सब्जेक्ट होंगे जो फर्स्ट सेमेस्टर में बच्चे को पढ़ना है, जिसमें से कि तीन कोर कोर्सेस होंगे, एक माइनर होगा, चौथा मल्टी डिसिप्लिनरी होगा, और तीन फिर आपका पूल ऑफ सब्जेक्ट जो दिए होंगे एसईसी, वीएसी और एईसी से जिनमें एक एक सब्जेक्ट पिक करना है, तो पांच वो और तीन ये मिला करके आठ सब्जेक्ट आपको हो गए। इसी तरीके से अगर कोई भी बच्चा बैचलर ऑफ आर्ट में कोई भी सब्जेक्ट ले रहा है या बैचलर ऑफ साइंस में कोई भी सब्जेक्ट ले रहा है, तो उसके लिए जो टोटल नंबर ऑफ सब्जेक्ट है, जैसा मैंने अभी आपको बताया, सिक्स सब्जेक्ट हैं। कितने हैं? सिक्स हैं। एक कोर कोर्स से उठाएगा, दूसरा माइनर से उठाएगा, तीसरा मल्टी डिसिप्लिनरी लेगा और फिर एईसी, एसईसी, वीएसी इन तीनों से एक एक सब्जेक्ट लेगा। तो कहने का मतलब ये हुआ जो जो भी बच्चे bachelor of art, bachelor of science कर रहे होंगे किसी भी सब्जेक्ट के लिए, उन सब्जेक्ट में जो उनके टोटल नंबर ऑफ सब्जेक्ट होंगे वो तो होंगे नंबर ऑफ सब्जेक्ट सिक्स होंगे, जिनको आपको कुछ इस तरीके से पढ़ना पड़ेगा। अब मैं आपको बता देता हूं इसके बाद एसईसी, वीएसी और एईसी, मैं बार बार इसका जिक्र किया, हर एक सिलेबस में इसका जिक्र किया। ये आपको कहां मिलेगा, साइट पे किस तरीके से मिलेगा और वहां से कैसे आप पूल ऑफ सब्जेक्ट को देख पाएंगे, मैं उसकी बात आपके सामने करता हूं। तो जब आप कुरुक्षेत्र की मेन साइट पे थे, तो कुरुक्षेत्र की मेन साइट पे क्या दिया हुआ था, यहाँ पे जब सिलेबस हम लोग देख रहे थे तो हम लोग यहाँ पे ए, बी, सी और डी के लिए, स्कीम डी के लिए जो भी सब्जेक्ट थे उनके लिए यहाँ से डाउनलोड कर रहे थे। आप ऊपर ही देखेंगे सबसे पहले दिया हुआ है pool of VAC, pool of SEC, pool of VOC, pool of AEC. AEC मतलब एबिलिटी इनहेंसमेंट, वीओसी मतलब वोकेशनल कोर्स हो गया आपका, एसईसी का मतलब स्किल एनहांसमेंट, वीएसी का मतलब वैल्यू एडेड कोर्सेज। तो ये तीन मेनली जो थे वीएसी, एसईसी, एईसी, जिनको हम हर एक स्ट्रीम में हमको पढ़ना है, चाहे वो आर्ट का बच्चा हो, चाहे वो साइंस का बच्चा हो, चाहे वो कॉमर्स का स्टूडेंट हो, जितने भी अंडर ग्रेजुएट के स्टूडेंट होंगे, इन सबको आपको वीएसी, एसईसी, एईसी से एक एक सब्जेक्ट चूज करना है। जैसे फॉर एन एग्जांपल हम वीएसी की बात करें, वीएसी पे जैसे ही यहाँ पे आप व्यू पे जाएंगे, वीएसी के व्यू पे जाएंगे, आप क्लिक करेंगे, ये हम लोगों के सामने खुल करके आया। वीएसी जब हमने वीएसी के व्यू पे हमने क्लिक किया तो कुछ ये खुल करके आया। अब इसमें आप देखिए VAC first, VAC two, VAC three, VAC four करके दिया हुआ है। कहने का मतलब ये हुआ अलग अलग सेमेस्टर के लिए इन्होंने इस तरीके से दिया हुआ है। अगर हम फर्स्ट की बात करें तो फर्स्ट की अगर हम बात करें तो यहाँ पे दो सब्जेक्ट आप देखेंगे, दो सब्जेक्ट की लिस्टिंग आपको मिल जाएगी। एक तो ह्यूमन वैल्यू एंड एथिक्स, दूसरा आपका environmental studies. VAC 101 human value and ethics और वीएसी 201 इन्वायरमेंटल स्टडीज। और फिर आप जब सेकंड में देखेंगे तो यहां भी इन्वायरमेंटल स्टडीज आपको मिलेगा, ह्यूमन वैल्यू एंड एथिक्स यहां भी मिलेगा आपको। तो कहने का मतलब ये हुआ फर्स्ट और सेकंड सेमेस्टर, फर्स्ट और सेकंड सेमेस्टर में बच्चा एक सब्जेक्ट चूज करेगा। अगर यहाँ पे ह्यूमन वैल्यू वो पढ़ लिया है सपोज करो फर्स्ट सेमेस्टर में, तो सेकंड सेमेस्टर में वो एनवायरमेंटल स्टडी ले लिया। या ऐसा भी कर सकता है कि फर्स्ट सेमेस्टर में एनवायरमेंटल स्टडी पढ़ा तो वहां जाकर के सेकंड सेमेस्टर में ह्यूमन वैल्यू ले लिया। कहने का मतलब ये हुआ कि उसके पास ऑप्शन है फर्स्ट सेकंड सेमेस्टर दोनों सेमेस्टर में अगर वैल्यू एडेड सब्जेक्ट पढ़ने हैं तो वो दो सब्जेक्ट हैं, human value and ethics, environmental studies, और ये दोनों सब्जेक्ट फर्स्ट और सेकंड सब्जेक्ट सेकंड सेमेस्टर को मिला करके आपको पढ़ना है। कहने का मतलब कोई भी सब्जेक्ट दोनों में से फर्स्ट सेमेस्टर में पिक कर लीजिए और जो बच रहा है वो सेकंड सेमेस्टर में पढ़ लीजिए। तो ये हुआ वैल्यू एडेड का। अभी मैं आपको सिर्फ एक ईयर का बता रहा हूं, फर्स्ट और सेकंड सेमेस्टर के लिए सिर्फ बता रहा हूं। ऐसे ही आप देखेंगे थर्ड और फोर्थ सेमेस्टर के लिए भी या आगे के लिए भी आपको वीएसी के सब्जेक्ट होंगे।
ठीक है। तो फिर अब मैं बात कर लेता हूँ, ये हो गया वीएसी। अब मैं बात कर लेता हूँ एसईसी से सिलेबस आपको कैसे मिलेगा, कहाँ से मिलेगा। यहाँ पे आप देखिए वीएसी का हमने डाउनलोड किया था, इसी तरीके से एसईसी का हम लोग व्यू पे जाकर के डाउनलोड करके देख लेते हैं कि एसईसी का सिलेबस क्या है। एसईसी के सब्जेक्ट में आप देखेंगे pool of skill enhancement courses, pool of skill enhancement courses में आपका कुछ ये खुल करके आ रहा है, स्किल एनहांसमेंट कोर्सेस में ये आ रहा है। अब यहाँ पे दिया हुआ है, आप देखेंगे कोर्स कोड, कोर्स टाइटल दिया हुआ है, SEC second, SEC third, SEC fourth. कहने का मतलब ये हुआ कि एक तरीके से first, second, third, fourth semester के लिए ये एसईसी के सब्जेक्ट्स हैं। अब स्किल एनहांसमेंट में फर्स्ट सेमेस्टर में जो बच्चों को कोई भी सब्जेक्ट पिक करना है वो ये रहे टोटल आपके जो टाइटल है, जैसे कि office and spreadsheet tools and learning, advance spreadsheet tools, basic IT tools, essentials of Python, introductory course in R, computer programming in C. तो ये टोटल नंबर ऑफ सब्जेक्ट कितने हैं? 6। अब ये 6 सब्जेक्ट में से कोई भी एक सब्जेक्ट आपको चूज करना है as a skill enhancement course. किसी भी अंडर ग्रेजुएट स्टूडेंट के लिए इनमें से एक सब्जेक्ट चूज करना है। तो ये हो गया आपका। इस, अब इसके सिलेबस, इसका सिलेबस देखना है, कोई भी एक सिलेबस पे आप किसी भी, भी एक क्लिक करेंगे तो उसका सिलेबस खोल करके आ जाएगा। अब हम बात कर लेते हैं जो हमारा एक सेक्शन रह गया एईसी, एबिलिटी एनहांसमेंट कोर्स। उसके लिए भी आप क्या करेंगे, एईसी आप यहां देख रहे हैं pool of AEC. Pool of AEC में जब आप यहां पे जाकर के व्यू करेंगे तो आपका कुछ इस तरीके से एईसी का सिलेबस खुल के आ जाएगा। जैसे आप यहां देख रहे हैं क्या आ रहा है, pool of ability enhancement courses. Ability enhancement courses में सेमेस्टर फर्स्ट इन्होंने इस तरीके से कैटेगराइज कर दिया है, then semester second के लिए एईसी। तो अगर हम अभी फर्स्ट की बात करें, तो अगर अभी हम फर्स्ट की बात करें तो फर्स्ट में आप देखेंगे इन्होंने दिया हुआ है English language, English language and communication level first, ठीक है, ये आपका फर्स्ट सेमेस्टर में दिया हुआ है। Then यहाँ पे दिया हुआ है department of Hindi, department of Sanskrit. इस तरीके से कहने का मतलब नंबर ऑफ सब्जेक्ट कई हैं। अगर आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे तो आपका ये नंबर ऑफ सब्जेक्ट कितने आ रहे हैं टोटल, 1 2 3 4, 4 सब्जेक्ट्स ऐसे हैं जो कि फर्स्ट सेमेस्टर में आपको पढ़ने हैं, जिसमें से आप कोई एक सब्जेक्ट चूज करेंगे। 4 सब्जेक्ट ऐसे हैं जिनमें से एक सब्जेक्ट चूज करेंगे as a ability enhancement course, जिसमें ये 4 सब्जेक्ट दिए हुए हैं, इंग्लिश लैंग्वेज और फिर डिपार्टमेंट ऑफ हिंदी के लिए हिंदी भाषा, संस्कृत और इसी तरीके से आप देखेंगे पंजाबी। ये 4 अलग अलग सब्जेक्ट दिए हुए हैं जिसमें से एक सब्जेक्ट आप चूज करेंगे। तो ये हो गया आपका एबिलिटी एनहांसमेंट कोर्स, जिससे आपको फर्स्ट सेमेस्टर में एक सब्जेक्ट पढ़ना है। ये एईसी 1 हो गया, ये एईसी 2 है। एईसी 2 मतलब ये हो गया एक तरीके से आपका सेकंड सेमेस्टर। तो ये कुछ इस तरीके से था जो आपको मैंने बताया एसीसी, एईसी, वीएसी और डिफरेंट स्ट्रीम्स के डिफरेंट सब्जेक्ट्स। कह सकते हैं कि bachelor of art, bachelor of science, bachelor of commerce के लिए अलग-अलग जितने भी अंडर ग्रेजुएट हैं सबके लिए सब्जेक्ट आप कहां से डाउनलोड करेंगे, कहां से उसका सिलेबस आपको मिलेगा, वो सारी चीजें कि kurukshetra university पे जैसे मैंने आपको दिखाया, पूरी कोशिश की कि कहां कहां कैसे आप जा करके आप अपना सिलेबस को डाउनलोड कर सकते हैं।
एग्जामिनेशन पैटर्न क्या होगा kurukshetra university का अंडर ग्रेजुएट के लिए? वैसे तो आपको हर एक सिलेबस में इंस्ट्रक्शन मिल जाएगा कि एग्जामिनेशन पैटर्न उनका क्या है उसका, बट मैं आपको शॉर्ट में यहाँ समझा देता हूँ। यहाँ पे जो इनका एग्जामिनेशन पैटर्न है वो एक्चुअली दो पार्ट में बटा हुआ है। पहला क्वेश्चन इनका है कंपलसरी क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन इनका है कंपलसरी क्वेश्चन। जो कंपलसरी क्वेश्चन होगा वो होगा आपका टू मार्क्स का, जिसमें से आप, जिसमें आपके सेवन क्वेश्चन टोटल होंगे। पहला क्वेश्चन जो होगा उसमें आपका टू मार्क्स के ईच क्वेश्चंस होंगे। हर एक क्वेश्चन पे जो मार्किंग होगी वो दो मार्क की होगी, टू मार्क्स की होगी, और वो टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन पहले क्वेश्चन में कितने होंगे, सेवन होंगे। कहने का मतलब ये हो गया कि फोर्टीन मार्क का आपका पहला क्वेश्चन हो गया। देन क्वेश्चन नंबर टू से लेकर के क्वेश्चन नंबर नाइन तक आपका सेकंड पार्ट है। टू टू नाइन जो क्वेश्चंस आएंगे वो हर यूनिट से, ईच यूनिट से आपका दो क्वेश्चन होंगे। ईच यूनिट से कितने क्वेश्चन होंगे, दो क्वेश्चन होंगे। तो एक तरीके से आप देखेंगे टू टू नाइन आपका टोटल क्वेश्चन कितने बन जाएंगे, एट क्वेश्चन बन जाएंगे। एट क्वेश्चंस आपके टोटल बन जाएंगे, जो कि हर यूनिट से कितने होंगे, दो क्वेश्चन होंगे। यूनिट कितनी होंगी, लगभग फोर यूनिट हर एक सिलेबस में आपको मिलेगा। तो एक तरीके से टू इंटू फोर ये आपका एट हो जाएगा। अब यहां पे फोर्टीन मार्क पहला क्वेश्चन कंपलसरी हो गया। अब इन सबसे टोटल जो आपको अटेम्प्ट करना है स्टूडेंट को, वो सिर्फ अटेम्प्ट करना है फाइव क्वेश्चन। कितना अटेम्प्ट करना है, सिर्फ फाइव क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है। तो पहले क्वेश्चन से फोर्टीन मार्क्स हो गया, और टू टू नाइन से आप कितने क्वेश्चन पिक करोगे, फोर क्वेश्चन पिक करोगे, फोर क्वेश्चन अटेम्प्ट करोगे, तो आपका टोटल फाइव हो जाएगा। तो कहने का मतलब ये हो गया, यहां भी जो आप टू टू नाइन से फोर क्वेश्चन पिक कर रहे हैं वो टोटल आपके हैं फोर्टीन मार्क्स के, फोर्टीन मार्क्स के ईच क्वेश्चन हो गए। तो यहां से आप चार अटेम्प्ट करोगे, यहां से आप एक अटेम्प्ट करोगे, मिला के आपके टोटल हो गए फाइव। फोर्टीन मार्क्स के ईच क्वेश्चंस हो गए, तो फोर्टीन इंटू फाइव ये आपका टोटल सेवेंटी मार्क का हो गया। कुछ इस तरीके का पैटर्न है हर एक सिलेबस का। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि यही पैटर्न है, मगर लगभग लगभग आप देखेंगे हर एक सिलेबस का जो पैटर्न है, एग्जामिनेशन पैटर्न है, कुछ इसी तरीके का है। वैसे हर एक सिलेबस में आपको डिटेल मिल जाएगा, डिटेल में मिल जाएगा कि इंस्ट्रक्शन क्या है एग्जामिनेशन के लिए, वो सारे सिलेबस में अलग-अलग आपको दिया हुआ है। तो दोस्तों ये था वीडियो हमारा kurukshetra university पे। होपफुली आपको मैं पूरा डिटेल में समझा पाया हूं कि किस तरीके से आप सिलेबस को डाउनलोड करोगे, कैसे आप अलग-अलग स्ट्रीम्स के लिए आप कौन से स्कीम में जाकर के डाउनलोड करोगे, जिसमें ACC, VAC और AEC के सिलेबस अलग-अलग आपको पूल ऑफ सब्जेक्ट्स में से कैसे मिल जाएंगे, कहां पे आपको वो सारे सब्जेक्ट मिल जाएंगे। तो नेक्स्ट कुछ भी अपडेट होता है दोस्तों तो फिर से हम आपको नई वीडियो के थ्रू अपडेट देंगे। आज अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।